तो दोस्तों, जैसा कि तुम सब लोग को पता है कि मैं बिल्कुल प्रैक्टिकल पढ़ाता हूँ, ऐसा पढ़ाता हूँ कि तुम्हें देखते ही एक बार में समझ आ जाता है और तुम्हारे दिमाग में सब चीज़ घुस जाता है। तो प्लांट टिश्यू का तो प्रैक्टिकल मैंने पढ़ा दिया, अब बारी है एनिमल टिश्यू का, और इसे भी बिल्कुल प्रैक्टिकल पढ़ाऊँगा। ऐसा पढ़ाऊँगा ना दोस्त कि सीधा सीधा तुम्हारे दिमाग में घुसेगा। जो प्रॉब्लम तुम अब झेल रहे हो ना, बस इस वीडियो के बाद नहीं झेलोगे। प्लीज़ यार वीडियो को एंड तक देख लेना, बहुत मेहनत लगा है इस वीडियो को बनाने में। हमें याद है कि हमने पिछले वीडियो में एपिथेलियल टिश्यू का पूरा पढ़ लिया था, तब एपिथेलियल टिश्यू का भाई के बारे में पढ़ना है। कैसा भाई? कोई दूसरा भाई नहीं है, वो अपना सगा भाई है, और उस सगा भाई का नाम है कनेक्टिव टिश्यू। <laughs> तो इसका बेसिक फंक्शन क्या होता है देखते हैं। इसका काम हमारे बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करना होता है और हमारे बॉडी के हर एक ऑर्गन को एक दूसरे से जोड़ना होता है। यही तो होता है कनेक्टिव टिश्यू का। भाई नाम से ही पकड़ लो ना, कनेक्टिव जोड़ना। जैसे कि मेरा ये अंगुली का अलग-अलग भाग कनेक्टिव टिश्यू की मदद से जुड़ा हुआ है। तो चलो आज का वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाला है, और हाँ इसमें बहुत सारे चीज़ का यूज भी करने वाला हूँ जिससे कि तुम्हें प्रैक्टिकल वाली फीलिंग्स आए। तो चलो इसके टाइप्स जान लेते हैं कि कनेक्टिव टिश्यू के कितने टाइप्स होते हैं। तो पहला टाइप का नाम है एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू। भाई बीच में कनेक्टिव लगाने का बस एक ही मकसद है कि हमें पता चल जाए कि ये कनेक्टिव टिश्यू का बच्चा है, नहीं तो हम लोग यदि एरियोलर टिश्यू भी लिखेंगे तो भी हमारा आंसर गलत नहीं होगा। कनेक्टिव टिश्यू के दूसरे टाइप का नाम है एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू। तीसरे टाइप का नाम है स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू, और चौथे टाइप का नाम है वेस्कुलर टिश्यू यानी वेस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू। अरे यार इसे तो फ्लूइड भी कहते हैं ना। हाँ, तो ये चारों टाइप के बारे में हम बिल्कुल डीपली पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमें एरियोलर टिश्यू के बारे में डीपली पढ़ना होगा। और हाँ, याद है ना कि मैं प्रैक्टिकली पढ़ाता हूँ, चलो तब प्रैक्टिकली देख लेते हैं। तो इसका काम होता है कि it fills the space inside the organ. जैसे कि मान लो ये कटर एक ऑर्गन है, तो ऑर्गन के अंदर कुछ खाली जगह भी तो होता है, तो उन खाली जगह में एरियोलर टिश्यू उस खाली जगह को भर देता है। वैसा ज़्यादा खाली जगह भी नहीं होता है दोस्त, थोड़ा मोड़ा होता है तो सबको भर देता है। और इसे कहाँ पाया जाता है? Found between skin and muscles. देखो दोस्त, तुम्हारा जो चमड़ा है ना और तुम्हारा मांस है वो अलग-अलग है। ये मत समझना कि चमड़ा और मांस एक ही है, नहीं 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 नहीं, मांस और चमड़ा अलग-अलग है। जैसे कि मानो ऊपर का चमड़ा है और नीचे का मांस है, तो ये दोनों के बीच में एरियोलर टिश्यू भी प्रेजेंट होता है। समझ गया? और कहाँ कहाँ पाया जाता है? Areolar tissue found around the blood vessels. चलो इसे भी तुम्हें प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ। जैसे कि ये पेन मान लो ब्लड वेसल्स है, इसके अंदर से खून पास होता है, तो इसके ऊपर ऊपर एरियोलर टिश्यू प्रेजेंट होता है। ब्लड वेसल समझ रहे हो ना? अरे भाई नस। <laughs> लेकिन यार कुछ भी कहो, आज मुझे स्किन और मसल्स में फ़र्क समझ में आया। मैं तो पहले सोचता था कि स्किन और मसल्स दोनों एक ही हैं, लेकिन नहीं नहीं, स्किन और मसल्स अलग अलग हैं, चमड़ा और मांस अलग अलग है। अब बात आती है एडिपोज टिश्यू की। एडिपोज टिश्यू कोई इसका भी मेन फंक्शन होता होगा? अरे हाँ भाई, it acts as insulator and prevent loss of heat from the body. Adipose tissue हमारे बॉडी में कंबल की तरह काम करता है। कैसे कंबल की तरह? देखो भाई, ठंडे के मौसम में तुमने तो कंबल ओढ़ा ही होगा। कंबल ओढ़ने के बाद अंदर का हीट अंदर ही रह जाता है। ठीक इसी तरह एडिपोज टिश्यू एक ब्लैंकेट की काम करता है, जिससे कि हमारे शरीर का हीट शरीर में ही रह जाता है और हमारे शरीर के अंदर जितने भी ऑर्गन्स हैं वो गर्म रह जाते हैं। ये हमारे बॉडी के सारे ऑर्गन के ऊपर एक लेयर का काम करता है, तो ये लेयर है एडिपोज टिश्यू का। और बाकी ये तो बहुत जगह प्रेजेंट होता है। It found below the skin, around the heart, brain and eyebrow, बाकी ये सब इन सब जगह पे प्रेजेंट होता है। और हाँ, इसका मेन काम यही है दोस्त कि ये हमारे बॉडी में इंसुलेटर का काम करता है, जिससे कि हमारे बॉडी का टेम्परेचर हमेशा 37 डिग्री सेल्सियस रहता है। चाहे तुम नहाते वक्त अपने मुंह में थर्मामीटर डाल के देख लो ना, उस समय भी 37 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा। वो एडिपोज टिश्यू के कारण रहता है। ये टिश्यू हमारे शरीर के ऊपर एक ब्लैंकेट की तरह काम करता है, जो कि अंदर का हीट को अंदर ही रख देता है। भाई हंसते खेलते तो दो टिश्यू खत्म हो गया, अब बाकी है दो tissue, skeletal tissue. Third type है स्केलेटल टिश्यू। इस टिश्यू का काम क्या है भाई? इससे पहले इसके भाग के बारे में जान लो। ये चार भाग में बटा हुआ है, bone, ligament, tendon and cartilage. Bone मतलब तो जानते ही हो, हड्डी। जैसा कि तुम सबको पता है कि हड्डी हमारे पूरे शरीर में है, एक फ्रेमवर्क की तरह काम करता है। हाथ में हड्डी, पैर में हड्डी, और हमारे खोपड़े भी हड्डी से बना हुआ है। <laughs> इसका मतलब आदमी का शरीर का ढांचा पूरा हड्डी से बना हुआ है। और हाँ, इसका एक बात याद रखना, ये लचीला नहीं होता, यानी मोड़ने पर नहीं मुड़ता है। देखो मैं अभी हड्डी को मोड़ने का कोशिश कर रहा हूँ पर मुड़ नहीं रहा है। बस यही है, हड्डी कभी लचीला नहीं होता है, यानी उसे मोड़ने से नहीं मुड़ता है। समझ गया ना? हड्डी किस चीज़ से बना हुआ है ये भी तो जानना होगा। हाँ भाई हाँ, ये कैल्शियम और फास्फोरस के कंपाउंड से बना हुआ है हड्डी। अरे यार, दांत भी हमारे एक तरह का हड्डी ही है। <laughs> हड्डी के बारे में तुमने काफ़ी ज्ञान जान लिया दोस्त कि ये मुड़ता नहीं है और मुड़ने का ज़्यादा कोशिश करो तो टूट भी जाएगा। <laughs> <laughs> कोई गारंटी नहीं है दोस्त, मुड़ना मत। अब लिगमेंट की बारी आती है। देखो दोस्त, जैसे कि ये दो पेन है, मान लो ये दोनों हड्डी है, तो दो हड्डी के बीच में यानी दो हड्डी को जो जोड़ता है ना उसे लिगमेंट कहते हैं। लिगमेंट में एक खास बात है कि उसे मोड़ने से मुड़ जाता है। जैसे कि यहाँ पर देख लो, मैं इसे मोड़ रहा हूँ तो अपने आप आराम से मुड़ जा रहा है। इसी के कारण हम अपने हाथ को हिला पाते हैं। देखो बीच में लिगमेंट है, दोनों पेन को जो जोड़ रहा है उसे लिगमेंट कहेंगे। पेन को तुम हड्डी समझ लो और ये बीच में जोड़ रहा है उसे लिगमेंट समझ लो। बहुत आसानी भाषा में समझा रहा हूँ दोस्त, आराम से समझ लोगे। देखो इसे मोड़ रहा हूँ तो मुड़ रहा है, ठीक इसी तरह लिगमेंट भी मुड़ता है। जैसे कि यहाँ पर का को देख लो, मैं मोड़ के देख रहा हूँ तो मुड़ रहा है। तो हाथ का ये दोनों हड्डी को लिगमेंट जोड़ रहा है, तो जोन जगह मुड़ रहा है वह जगह लिगमेंट पाया जाता है। और ये बहुत इलास्टिक इलास्टिक होता है, यानी लचीला होता है। ये इसका बहुत खास बात है दोस्त। लिगमेंट के बारे में तो तुम जान ही लिए, अब चलो जान लेते हैं टेंडन के बारे में। टेंडन किस बला का नाम है? अरे यार सिंपल भाषा में इसे समझ लो कि ये हड्डी और मांस को आपस में जोड़ता है। हमारे शरीर में हड्डी भी है, मांस भी है। जैसे कि यहाँ पर देख लो, सबसे ऊपर स्किन है यानी चमड़ी है, उसके नीचे मसल्स यानी मांस है, उसके बाद हड्डी आता है। तो मसल्स यानी मांस और हड्डी के बीच में टेंडन पाया जाता है। जैसे कि दोस्त हम लोग फेविकोल से दो चीज़ को लटकाते हैं ना, ठीक इसी तरह हमारे भगवान हमारे मांस और हड्डी को टेंडन से लटकाए हैं, उनका फेविकोल का नाम टेंडन है। बस इतना समझ लो। देखो भाई आराम से हम लोग पूरा चीज़ समझते चले जा रहे हैं और किसी में कुछ डाउट भी नहीं रह जा रहा है। अब बारी आती है फोर्थ पार्ट की, जिसका नाम है कार्टिलेज। सबसे पहले तो ये जान लो कि ये एक बोन ही है, यानी ये एक हड्डी है, और ये इलास्टिक हड्डी है, यानी जिसको मोड़ने से मुड़ भी जाता है। और ये बाकी जितने भी हड्डी होते हैं उनसे थोड़ा कमज़ोर होता है, और ये प्रोटीन और शुगर से बना हुआ होता है। भाई इससे मेरे बचपन के दिन याद आ जाते हैं। देखो जब मैं छोटा था ना तो कुछ भी थोड़ा मोड़ा बदमाशी करता था, उस समय मेरी माँ मेरा कान को पकड़ के दो तीन बार घुमा देती थी, फिर भी मेरा कान टूटता नहीं था। तो मेरे दिमाग में सवाल उठता था कि भाई ये कान को चाहे कितना घुमा दो ये टूटता ही नहीं है। मुझे आज समझ में आया कि ये कार्टिलेज के वजह से नहीं टूटता है, क्योंकि ये बहुत इलास्टिक होता है दोस्त, इसे मोड़ भी दो फिर भी ये टूटता नहीं है। और ये तुम्हारा कान और तुम्हारा नाक में भी प्रेजेंट होता है। जैसे कि नाक को भी मोड़ के देखो, अभी तुरंत मोड़ के देखो, फिर भी ये नहीं टूटेगा। और कान को तो चाहे दो से तीन घुमा घुमा दो फिर भी नहीं टूटेगा। ये कुछ अलग किस्म का हड्डी है।
जैसे आम अलग अलग किस्म के होते हैं, ठीक इसी तरह हड्डी भी अलग अलग किस्म के होते हैं। आज मुझे समझ में आया कि हड्डी भी अलग अलग किस्म के होते हैं। अरे भाई, देखते देखते देखो हम लोग चौथा नंबर के टिश्यू में पहुंच गए हैं, वेस्कुलर टिश्यू, जिसे कि हम फ्लूइड के नाम से भी जानते हैं। और ये बिल्कुल लास्ट पार्ट है, बस इसे जान लो, उसके बाद तुम्हारा कनेक्टिव टिश्यू खत्म। तो चलो तुम्हें बता देता हूँ। देखो दोस्त, हमारे खून में प्लाज्मा होता है, तो प्लाज्मा के अंदर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स वगैरह वगैरह चीज़ पाए जाते हैं। ध्यान से सुनो, खून के अंदर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स और वगैरह वगैरह बहुत से चीज़ पाए जाते हैं। तो हमें सिर्फ तीन चीज़ के बारे में जानना है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स, और यही मेन है। तो चलो जानते हैं आरबीसी के बारे में, ये क्या होता है। भाई ये लाल रंग का दिखने में होता है और ये हमारे जितने भी शरीर के भाग हैं उसमें ऑक्सीजन को पहुंचाता है। बस इसका इतना काम है, क्योंकि हमारे शरीर में ट्रिलियंस ऑफ सेल हैं और सारे सेल को ऑक्सीजन का ज़रूरत होता है। तो खून तो शरीर के एक एक अंग में जाता है, तो खून में प्लाज्मा है और प्लाज्मा में आरबीसी है। नहीं समझे? अरे भाई देखो, एक गाड़ी है, गाड़ी में तुम और तुम्हारे माता पिता हैं, तो गाड़ी पूरा भारत देश घूमती है। तो सिंपल सा बात है, तुम भी पूरा भारत देश घूम लोगे क्योंकि गाड़ी में तुम भी हो। ठीक इसी तरह आरबीसी भी पूरा शरीर में घूम लेता है और ऑक्सीजन को शरीर के हर एक अंग में पहुंचाता है। अब बात आती है डब्ल्यूबीसी। इसका तो फुल फॉर्म होता है वाइट ब्लड सेल, और इसका मेन काम होता है शरीर को प्रोटेक्ट करना है। किस चीज़ से? इतना इतना बीमारी है यार, बीमारी आता है तो सबसे पहले हमारा डब्ल्यूबीसी उससे लड़ता है। लड़ने के बाद यदि जीत गया तो बीमारी ख़त्म हो जाता है, और यदि हार गया तो बीमारी आक्रमण हो जाता है। अभी कोरोना को ही ले लो, यदि तुम्हारे अंदर का डब्ल्यूबीसी कोरोना को मार के भगा देता है तो तुम्हें कोरोना नेगेटिव निकलता है, और यदि तुम्हारा डब्ल्यूबीसी कमज़ोर है, वो कोरोना से नहीं लड़ पाता है, यानी कोरोना से हार जाता है, तो तुम्हें कोरोना पॉजिटिव निकल जाता है। डब्ल्यूबीसी हमारे अंदर, शरीर के अंदर का सोल्जर है। जैसे कि भारत को रक्षा करने के लिए बहुत सारे सैनिक तैनात हैं ना, ठीक इसी तरह हमारे शरीर को भी रक्षा करने के लिए डब्ल्यूबीसी के सैनिक तैनात किए गए हैं। ये हमारे शरीर में आने वाले जितने भी बैक्टीरिया हैं, वायरस हैं, सबसे लड़ता है और लड़कर हमारे शरीर को रक्षा करता है। अब थर्ड पार्ट का नाम है प्लेटलेट्स। ये क्या करता है? It helps in blood clotting, यानी ये खून को जमाने में मदद करता है। जैसे कि तुम मान लो अपने हाथ में कट गए, अब हाथ से खून तो निकलेगा ही, अब खून निकलता है तो प्लेटलेट्स का काम शुरू हो जाता है। जैसे ही वो बाहर के ऑक्सीजन के संपर्क में आता है वो जमना शुरू करता है। धीरे धीरे वहाँ का खून जम जाता है तो फिर ज़्यादा खून नहीं निकल पाता है। यदि प्लेटलेट्स नहीं होता ना दोस्त, तो कभी भी आदमी कहीं पर भी लग जाता ना तो उसके शरीर का सारे खून निकल जाता और वो मर जाता।
इसीलिए हमारे शरीर को बचाने में प्लेटलेट्स का बहुत बड़ा योगदान है। तो भाई आज के लिए तो बस इतना ही। वैसे भी प्रोटेक्टिव टिश्यू का सारा पार्ट्स कंप्लीट कर दिया है मैंने। जो वीडियो को एंड तक नहीं देखा वो एग्जाम में जाकर रोएंगे, और जो वीडियो को एंड तक देखा है वो जाकर एग्जाम में मज़े से आंसर लिखेंगे। चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। वैसे भी मेरा मार्कर भी जवाब दे दिया है। और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट।